नमस्कार दोस्तों, मैं हूं एसपी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा चंपा यानी कि Plumeria फ्लावर प्लांट की केयर अभी आप कैसे करेंगे। समर सीजन में अभी आपको Plumeria यानी कि Champa फ्लावर प्लांट को फर्टिलाइज़र केयर देना है। ये देखिए, ये जो फ्लावर प्लांट है बहुत ही खूबसूरत कलर है और इसमें कोई भी लीफ नहीं है, वन स्टेम है और इसके ऊपर ह्यूज क्वांटिटी में फ्लावर है। और भी फ्लावर था इससे पहले, इसमें और भी ज़्यादा फ्लावर था। और ये एक प्लांट है, देखिए इसमें ह्यूज क्वांटिटी में फ्लावर आने वाले हैं, बड्स है और इसमें तीन ब्रांचेस है, ये देख पा रहे हैं। लेकिन दोनों प्लांट ही बहुत ही छोटे छोटे पॉट में लगा हुआ है। ये चार चार इंच की पॉट है, एक पाँच इंच की है पॉट और ये चार इंच की पॉट। ये दोनों को मैंने कटिंग से ग्रो किए हैं, मैंने परचेस नहीं किया था, कटिंग से ग्रो किया था। और देखिए, एक में तो बिल्कुल फ्लावर खिल चुके हैं पहले, और सेकंड में तीन ब्रांच, इसमें पहले से ही तीन ब्रांच था, ऐसा कटिंग चूज़ किया था मैंने। और इसमें लीफ है और फ्लावर भी आया, और इसमें अभी तक लीफ नहीं आया लेकिन फ्लावर है। और एक प्लांट है बाजू में रखा है, दस इंच का पॉट में मैंने लगाया था, ये भी कटिंग से ग्रो किया था और इसका वीडियो आप लोगों के साथ शेयर किया था। आप Plumeria या Champa फ्लावर प्लांट को कैसे ग्रो करेंगे, उसका जो सॉइल मीडिया है आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया था। इनकेस अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो ऊपर आई बटन में एक लिंक मैंने प्रोवाइड करा दिया है, आप लोग देख लीजिए। इसका जो सॉइल मीडिया है बहुत ही अच्छा सॉइल मीडिया मैंने शेयर किया था। और उसके बाद मेरा फ्लावर प्लांट की जो हेल्थ है, देखिए कितना अच्छा हेल्थ है। इसकी जो लीफ है डार्क ग्रीन कलर का है और ऊपर आने के बाद इसमें देखिए तीन तीन ब्रांच आए हैं, देखिए थ्री ब्रांचेस आया, यानी कि ये प्लांट बुशी हो जाएंगे। और यहाँ से भी देखिए तीन ब्रांच आ रहे हैं, तीन से चार ब्रांच यहाँ से आएंगे और इसके बाद इसमें भी फ्लावर खिलना स्टार्ट हो जाएगा। ये वाइट कलर का चंपा फ्लावर खिलते हैं, उसका कटिंग्स है। और ये जो कटिंग्स है, चलिए अब इसकी जो मदर प्लांट है जहाँ से मैंने कटिंग्स कलेक्ट किया था देख लेते हैं। एक मदर प्लांट्स ये है, देखिए बहुत ही खूबसूरत फ्लावर है, ये खिला हुआ है। और यहाँ पर और भी दो ब्रांचेस है साथ में, ये देखिए और भी ब्रांच है और ह्यूज क्वांटिटी में बड्स है।
दो कटिंग्स मैंने लिए थे, देखिए एक कटिंग्स मैंने यहाँ से लिया था, यहाँ से दो ब्रांच आया है, और एक कटिंग्स मैंने यहाँ से लिए थे, एक कटिंग्स मैंने यहाँ से लिए थे। इधर भी देखिए दो ब्रांचेस आया है और इसमें भी फ्लावर खिलेंगे इसके बाद। तो ऐसे करके मेरा जो फ्लावर प्लांट है काफ़ी ज़्यादा लंबा हो रहा था, तो मैंने सोचा कुछ छोटे कर दिए जाए। तो दो मैंने कटिंग्स ग्रो किए और आगे चल के एक स्टिक जे देखिए और एक ब्रांच ये है लंबा, ये दोनों को भी मैं ऐसे करके काट कर दूंगा ऐसे, और फिर से मैंने और इसके बाद दो कटिंग्स और ग्रो कर लेंगे। और बाजू में देखिए एक इसकी जो अंदर है, अंदर हल्का सा येलो कलर है, ये देखिए येलो कलर है, और बाजू में जो साइड है, साइड में वाइट कलर है। अच्छा फ्रेगरेंस है, बहुत ही खूबसूरत है और ह्यूज क्वांटिटी में फ्लावर खिला हुआ है। ये देख लीजिए, देखिए बहुत ही शानदार फ्लावर खिला हुआ है। तो ये सब फ्लावर प्लांट को मैं कैसे केयर करता हूँ, फर्टिलाइज़र क्या देता हूँ, इसलिए आज आप लोगों को वीडियो शेयर कर रहा हूँ। इसका कटिंग्स मैंने ग्रो नहीं किए हैं। ये मेरा प्लांट जो है एक चौदह इंच की पॉट में लगा हुआ है, ये देख पा रहा है। मेरे पास एक और प्लांट है, ये सबसे बड़े प्लांट है, आप लोगों को दिखाते हैं, दूर से दिखा रहा है, ये देखिए। और ये एक टब में लगा हुआ है, ये देखिए एक बड़े टब में लगा हुआ है, बहुत ही बिगेस्ट साइज़ की फ्लावर प्लांट है। इसमें भी देखिए फ्लावर खिल रहा है, या अभी बर्ड्स है, फ्लावर खिल भी रहा है, सभी जगह पर बर्ड्स है। कुछ बर्ड्स अभी इन्फेक्टेड हो गया, ये देखिए कुछ बर्ड्स इन्फेक्टेड हो गया, इसमें इमिडाक्लोप्रिड स्प्रे करना है और एक बार फंजीसाइड का स्प्रे कर देना है। ये कुछ बर्ड्स देखिए झड़ जाएंगे और इसके बाद फिर से न्यू न्यू बर्ड्स आएंगे। ये कुछ इसमें पेस्ट की अटैक है, कुछ फंगस भी लगा हुआ है। इमिडाक्लोप्रिड इसमें स्प्रे कर देना है। आपके फ्लावर प्लांट में भी अगर ऐसे बर्ड्स होता है तो इमिडाक्लोप्रिड स्प्रे करें तो सही हो जाएगा, और तीन दिन बाद एक बार फंजीसाइड की स्प्रे कर देंगे तब भी चलेगा। इसकी जो कटिंग्स है, इसकी कटिंग्स भी मैंने ग्रो किए थे, जो दस इंच की पॉट में देखा अभी, वो फ्लावर प्लांट। फर्टिलाइज़र देने से पहले मैं बात करूंगा, आपकी फ्लावर प्लांट में पेस्ट का अटैक बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, मेलीबग लग सकते हैं और एफिड्स भी लग सकते हैं, थ्रिप्स भी लग सकते हैं। तो आपको क्या करना है, इमिडाक्लोप्रिड यानी कि Confidor one M L per litre water dissolve करे और ये फ्लावर प्लांट के ऊपर हर दस दिन अंतर से एक बार स्प्रे करे तो आपका फ्लावर प्लांट अच्छा रहेगा। आपके फ्लावर प्लांट की जो बड्स है, बड्स ख़राब नहीं होंगे और बड्स फल भी नहीं होगा। जैसे कि मैंने दिखाया, मेरा कुछ बड्स फल हो रहा है या बड्स ख़राब हो गया, इन्फेक्टेड हो गया, तो उस जगह पर अभी इमिडाक्लोप्रिड मैं स्प्रे कर दूंगा। ऐसे अगर आपके फ्लावर प्लांट में भी होंगे तो आप भी इमिडाक्लोप्रिड स्प्रे करें। और फंजीसाइड में आपको लेना है साफ और बेबिस्टिन और रिडोमिल गोल्ड और एम फोर्टी फाइव जो है आपके पास उसको आप यूज़ कीजिए। बेबिस्टिन होंगे तो one point five gram per litre water dissolve करें और दस दिन अंतर से एक बार फंजीसाइड का स्प्रे करें। रिडोमिल गोल्ड होंगे, एम फोर्टी फाइव होंगे या साफ होंगे तो उसका डोज होंगे दो ग्राम पर लीटर वाटर। आप अच्छा से डिज़ोल्व कर लीजिए, उसके बाद स्प्रे करें तो आपकी फ्लावर प्लांट काफ़ी अच्छा रहेगा। कभी-कभी इसको मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट दे देना है। जिस टाइम आप अपने गार्डन में आदर्श प्लांट को देंगे उसी टाइम दे दीजिए। पीजीआर की खास ज़रूरत नहीं पड़ती, इसकी जो ग्रोथ है काफ़ी अच्छा रहता है। उसके बाद भी आप अगर चाहते हैं तो पंद्रह दिन अंतर से एक बार प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर दे सकते हैं, स्प्रे कर सकते हैं। आप, आपके पास जो भी पीजीआर होंगे, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर होंगे, उसको आप दो M L per litre water dissolve करें और फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे करें, तब भी आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। और फर्टिलाइज़र के लिए बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र ये फ्लावर प्लांट को ज़रूरत नहीं पड़ते। ज़्यादा हाई नाइट्रोजन वाली आप अगर फर्टिलाइज़र दे देंगे तो Plumeria Flower Plant में लीफ काफ़ी ज़्यादा आएगा, फ्लावर कम आएंगे। चलिए फर्टिलाइज़र में हमको सबसे पहले लेना है कंपोस्ट। आपके पास अगर कंपोस्ट है, वर्मी कंपोस्ट है मेरे पास, आपके पास जो भी कंपोस्ट है वो कंपोस्ट ले लीजिए। सबसे पहले मैं दस इंच पॉट में कितना देना है वो शेयर करूंगा। दस इंच पॉट के लिए हमको एक मुट्ठी कंपोस्ट लेना है। आपके पास वर्मी कंपोस्ट है, वर्मी कंपोस्ट लीजिए, काउडंग कंपोस्ट है, काउडंग कंपोस्ट लीजिए। मेरे पास वर्मी कंपोस्ट है, मैंने वर्मी कंपोस्ट एक मुट्ठी ले ली, यानी कि इसकी आधा बाउल। इसके साथ मिलाएंगे एक चम्मच नीम खली, ये नीम खली दे दिए एक चम्मच, और आधा चम्मच हमको देना है एप्सम सॉल्ट। ये हो गया आधा चम्मच एप्सम सॉल्ट, यानी कि मैग्नीशियम सल्फेट। और कुछ केमिकल फर्टिलाइज़र हमको देना है। केमिकल फर्टिलाइज़र में हमको लेना है डीएपी। दस इंच पॉट के लिए हमको दस से बारह ग्रैनुल्स लेना है।
ये 10 से बारह ग्रानुल्स डीएपी हमने ले लिए हैं। इसके साथ हमको देना है पोटाश, क्योंकि नॉन स्टॉप फ्लावर खिलते रहते हैं ये फ्लावर प्लांट में, इसलिए पोटाश हमको देना है। और पोटाश में आप म्यूरेट ऑफ पोटाश ले सकते हैं और एसओपी भी ले सकते हैं, एन पी के जीरो जीरो पचास। तो मैं 10 इंच पॉट के लिए लेंगे डेढ़ ग्राम क्वांटिटी में पोटाश। ये है डेढ़ ग्राम क्वांटिटी में पोटाश हो गया, यानी कि ये चम्मच का तीन भाग की एक भाग ले लीजिए, चल जाएंगे। ये पाँच ग्राम की चम्मच है। ये फर्टिलाइज़र को आप अच्छा से मिक्स कर देंगे। ऐसे करके फर्टिलाइज़र आप पंद्रह दिन अंतर से एक बार देंगे तो चलेगा, बार बार फर्टिलाइज़र देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ऐसे करके दे देंगे। और ये जो छोटे पॉट है जिसमें अभी फ्लावर है, लीफ नहीं है, इसमें मैं फर्टिलाइज़र अभी कम देंगे क्योंकि इसमें लीफ आना बहुत ज़रूरी है। ओवर फर्टिलाइज़र अगर होगा तो ये फ्लावर प्लांट की कंडीशन ख़राब हो सकते हैं, इसलिए इसमें अभी ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र नहीं देंगे। चार इंच की जो पॉट है इसमें देखिए चार चार ग्रैनुल्स हम डाल देंगे डीएपी। ये देखिए चार ग्रैनुल्स, बाकी बचा लिए मैंने, चार ग्रैनुल्स डीएपी डाल दिए। आप जब भी वाटरिंग करेंगे धीरे धीरे करके फास्फोरस और हल्का सा नाइट्रोजन इसको मिलता रहेगा और ये धीरे धीरे करके इसका लीफ आना स्टार्ट होगा। और जैसे ही लीफ आएंगे उसके बाद ऐसे जैसे लीफ आना स्टार्ट हो जाएंगे उसके बाद ये फ्लावर प्लांट को जैसे फर्टिलाइज़र देंगे वैसे फर्टिलाइज़र इसमें देंगे। लेकिन एक बात मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा, आपने अगर कटिंग्स ग्रो किए हैं उसका रूट अभी तक नहीं हुआ है तो वो कंडीशन में आपको फर्टिलाइज़र नहीं देना, कटिंग्स वाली प्लांट को फर्टिलाइज़र नहीं देना, कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं देंगे। लेकिन मेरा जो कटिंग्स है इसमें रूट आ चुके हैं, अच्छा से रूट्स निकल आए हैं, उसके बाद ही फ्लावर आए हैं, लीफ आए हैं, इसलिए मैं फर्टिलाइज़र दे रहा हूँ। लेकिन उसके बाद भी इस पॉट को मैंने फर्टिलाइज़र कम दिए हैं, चार ग्रैनुल्स ओनली डीएपी डाल दिए हैं क्योंकि स्लो रिलीजिंग एक फास्फोरस मिलते रहे।
और कुछ नहीं दे रहा है। और बाकी ये जो पॉट है, इस पॉट के लिए मैं ये देखिए दो चम्मच कंपोस्ट लेंगे। ऐसा आपके पास अगर छोटे पॉट होंगे तो उसी हिसाब से आपको फर्टिलाइज़र देना है, जैसे कि मैं बता रहा हूँ। ये देखिए आधा चम्मच नीम खली, एक ग्राम क्वांटिटी में आपको लेना है एप्सम सॉल्ट या एम जी एसोफर मैग्नीशियम सल्फेट, और आधा ग्राम क्वांटिटी में आपको लेना है पोटाश। ये देखिए आधा ग्राम क्वांटिटी। डीएपी हम लेंगे, इसमें ओनली सिक्स ग्रैनुल्स डीएपी लेंगे, six to eight granules DAP लेंगे। मेरा जो डीएपी है काफ़ी छोटे हैं, छः से लेके आठ ग्रैनुल्स तक आप डीएपी ले सकते हैं। और इसके बाद अच्छा से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद ये जो पॉट है पॉट की चारों ओर दे देंगे। ये फ्लावर प्लांट को अभी आप फुल सनलाइट में ना रखें, ग्रीन नेट के नीचे रखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके बाद हल्का सा गुड़ाई करेंगे। आपके पास जो भी टूल्स है, टूल्स की हेल्प से आपको आराम से गुड़ाई कर देना है। हफ्ते में एक बार यानी कि सात दिन में एक बार आप लिक्विड ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र यानी कि मस्टर्ड केक लिक्विड फर्टिलाइज़र ये फ्लावर प्लांट को दीजिए तो आपके फ्लावर प्लांट काफ़ी अच्छा रहेगा, बहुत ही हेल्दी रहेंगे और ह्यूज क्वांटिटी में फ्लावरिंग करता रहेगा। ऐसे करके गुड़ाई कर देना है। इसके बाद हमको वाटरिंग कर देना है, ऐसे करके वाटरिंग कर देना है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते हैं तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। दोस्तों आज यही तक है, इसके बाद फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, नया जानकारी लेकर आएंगे। Thanks for watching.